दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे ई shramik card kaise banate हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है और दोस्तों अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल कर लें सब्सक्राइब, साथ में Bell ke batan को दबाना ताकि मेरे नए से नए वीडियो मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देरी करे वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ई श्रम की यह ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां पर आप क्लिक करके पेज को लॉगिन कर सकते हो। लिंक पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ई श्रम की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों हम पेज को थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना आधार नंबर में जो लिंक मोबाइल नंबर टाइप करेंगे। उसके बाद दोस्तों कैप्चर कोड टाइप करेंगे। मोबाइल नंबर और कैप्चर कोड टाइप करने के बाद दोस्तों सेंड ओटीपी यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, उसको दोस्तों हम यहाँ पर टाइप कर देंगे। दोस्तों ओटीपी टाइप करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आएगा। यहाँ पर दोस्तों हम अपने आधार नंबर को टाइप कर देंगे। आधार नंबर को टाइप करने के बाद दोस्तों सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, वो दोस्तों हम यहाँ पर टाइप कर देंगे। ओटीपी टाइप करने के बाद दोस्तों वैलिड पर क्लिक करेंगे, वैलिडेट पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपकी पर्सनल डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों उसके बाद दोस्तों continue to enter other details यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आएगा। यहाँ पर दोस्तों आप अपनी बेसिक डिटेल डाल दें। सबसे पहले दोस्तों मैरिटल स्टेटस, यहाँ पर आप जो भी स्थिति में हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। उसके बाद दोस्तों सोशल कैटेगरी, यहाँ पर दोस्तों आप जिस भी कैटेगरी में आते हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। उसके बाद दोस्तों ब्लड ग्रुप, ये दोस्तों ऑप्शनल है, आप इसको डालना चाहो तो डाल सकते हो, अदरवाइज इसे छोड़ना चाहो तो छोड़ सकते हो। उसके बाद दोस्तों नॉमिनीज डिटेल्स, अगर दोस्तों आप नॉमिनीज डिटेल डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, अदरवाइज इसे छोड़ सकते हो, अदरवाइज इसे छोड़ सकते हो। उसके बाद दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने कुछ इस प्रकार का आएगा। यहाँ पर दोस्तों आप सबसे पहले अपनी स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे।
सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप अपना पूरा पूर्ण एड्रेस यहाँ पर टाइप कर देंगे। एड्रेस टाइप करने के बाद दोस्तों ऑप्शन है स्टेट टू करंट लोकेशन, यहाँ पर दोस्तों क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप कितने समय से हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अगर दोस्तों आप माइग्रेंट वर्कर हो तो यस सेलेक्ट कर लें, अगर नहीं हो तो नो रहने दें। उसके बाद दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट अब दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने कुछ इस प्रकार का आएगा। यहाँ पर दोस्तों आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आप अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लें, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन हो। उसके बाद दोस्तों मंथली इनकम, यहाँ पर दोस्तों आप जिस भी इनकम में आते हो वो सेलेक्ट कर लें। और उसके बाद दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार का। यहाँ पर आपको दोस्तों अपना ऑक्यूपेशन स्किल टाइप करना होगा। ऑक्यूपेशन स्किल टाइप करने के लिए आपको एक पॉइंट दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको दोस्तों क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कई प्रकार की ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें दोस्तों जिसमें दोस्तों आप जिस भी कैटेगरी में आते हो आप वो सेलेक्ट कर लें। है ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको उसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों कॉपी करने के बाद दोस्तों कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें इसे यहाँ पर दोस्तों हमें उसे टाइप यहाँ पर दोस्तों हमें उसे पेस्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन है work experience in primary occupation, या जो भी आप जितने भी समय से कर रहे हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। उसके बाद दोस्तों बाकी ऑप्शन ऑप्शनल है, आप इन्हें सेलेक्ट करना चाहें तो सेलेक्ट करने, अदरवाइज इन्हें छोड़ना चाहें तो छोड़ दें। उसके बाद दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस प्रकार का आएगा। यहाँ पर दोस्तों हमें अपने बैंक डिटेल टाइप करनी होगी। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस प्रकार का आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल टाइप करनी होगी। अगर दोस्तों आपके आधार कार्ड से कोई भी बैंक लिंक है तो वो आपके सामने शो होगी।
उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन है आपके सामने रजिस्टर विद बैंक अकाउंट। आप इस बैंक अकाउंट के साथ आगे बढ़ना चाहते हो तो सेव एंड कंटिन्यू। अगर दोस्तों दूसरा अकाउंट लगाना चाहते हो तो यस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों हम सबसे पहले अपना अकाउंट नंबर टाइप करेंगे। उसके बाद दोस्तों अकाउंट नंबर को कंफर्म करेंगे। उसके बाद दोस्तों अकाउंट होल्डर नेम टाइप करेंगे। उसके बाद दोस्तों आईएफएससी कोड, उसके बाद दोस्तों बैंक का नाम और ब्रांच, ये सब टाइप करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं ये सब टाइप करता हूँ, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी सारी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों आप अपनी सारी डिटेल को चेक कर लें। आप दोस्तों अपनी सारी डिटेल को भली भांति चेक कर लें। उसके बाद दोस्तों उसके बाद दोस्तों पेज को थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद दोस्तों सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारा श्रम कार्ड बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर उसे डाउनलोड कर लेंगे। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।